गुड मॉर्निंग बच्चों, देखिए आज हम क्या करने वाले हैं, क्या पढ़ने वाले हैं लेसन फाइव, पदार्थों का पृथक्करण के कुछ question answer बच गए थे हमारे, वो देखने वाले हैं, है ना। तो अब देखिए क्या दिया है पृथक्करण के, पदार्थों के पृथक्करण के क्वेश्चन आंसर्स में, हमें किसी मिश्रण के विभिन्न अवयवों को पृथक करने की आवश्यकता क्यों होती है, दो उदाहरण देना है, ठीक है। अब हमें इसकी आवश्यकता क्यों होती है, जो मिश्रण दिया होता है उसमें कुछ उपयोगी चीजें प्लस अनुपयोगी चीजें होती है और उसमें कुछ अशुद्धियां भी होती है ना। तो फर्स्ट आप, तो इसमें हम उपयोगी चीजों को पृथक कर सकते हैं, पृथक करने के लिए या उपयोगी चीजों को अलग करने के लिए पृथक्करण की विधियों का की जरूरत होती है, हमें आवश्यकता होती है, ठीक है। अब उसमें से कुछ अशुद्धियों को भी हम अलग करने के लिए इस विधि का उपयोग करते हैं, है ना। तो हमें कुछ अशुद्धियों को भी को अलग करने के लिए इसकी आवश्यकता होती है, ठीक है। इसमें से कुछ अनुपयोगी चीज़ें और जो हानिकारक चीज़ें होती है उसे अलग करने की आवश्यकता होती है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, मिश्रण के विभिन्न अवयवों को पृथक करने की हमें ज़रूरत पड़ती है या आवश्यकता होती है। इसमें दो उदाहरण कौन कौन से हो गए, जैसे कि आप आटा ले लीजिए, है ना। अब आटा ले लीजिए तो उसे क्या करते हैं हम छालन की विधि द्वारा अलग करते हैं। तो उपयोगी चीज़ें क्या हो गई हमारी, आटा हो गई, और जो अनुपयोगी चीज़ें जो भूसी निकलती है ना, तो वो भी उपयोग में ही आती है, उसे क्या करते हैं हम पशुओं के चारे के रूप में दे देते हैं, ठीक है। अब दूसरी कौन सी है, जैसे कि हम रेत और पानी का ले लेते हैं, है ना। रेत रेत और पानी का जब मिश्रण बनाते हैं तो क्या होती है कि हम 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 उसे कैसे अलग कर सकते हैं, रेत और जब पानी को मिला देंगे तो उससे भी हम उसमें से अशुद्धियों को, रेत को अलग कर, अलग कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि एक सीरा में से चीनी के रवे प्राप्त करना, समुद्र जल से नमक प्राप्त करना, तो ये क्या है कि जो हमारी अनुपयोगी चीज़ें हैं या उपयोग, जो अनुपयोगी चीज़ें जैसे कि नमक में जल का कोई काम नहीं, तो जल क्या होता है वाष्प के रूप में बाहर निकल जाता है और जो नमक है वो हमें प्राप्त हो जाता है, ठीक है। अब क्या बोला है, सेकंड है निष्पावन से क्या अभिप्राय है, क्या यह कहाँ उपयोग किया जाता है। निष्पावन का मतलब कौन सा था, जैसे कि जो किसान होता है वो अनाज के कणों को अलग करने के लिए निष्पावन विधि का उपयोग करते हैं, है ना। क्या किया जाता है कि एक समतल जगह पर जाया जाता है, है ना, और वहां से उसे धीरे धीरे नीचे डाला जाता है, जिससे कि अनाज के कण एक ढेर बनाकर रह जाते हैं और जो भूसी है वो बाहर निकल जाती है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि जो हल्के अवयव का भारी अवयवों से वायु के वेग से अलग करना, है ना। जो हल्के अवयव होते हैं तो हल्के अवयव और भारी अवयव को जब अलग किया जाता है, काय के थ्रू किया जाता है, हवा के माध्यम से किया जाता है। तो ये विधि कौन सी कहलाती है? निष्पावन की विधि कहलाती है, ठीक है। तो जो अभी एग्जाम्पल बताया मैंने, तो ये कहाँ कहाँ उपयोग किए जाते हैं बताइए। जैसे आटा चक्की में की जाती है, किया जाता है इसका उपयोग, और कहाँ किया जाता है? जब हम आटा छनाते हैं तो तब किया जाता है, क्योंकि जो इसका आमाप होता है वो अलग अलग होता है, ठीक है। आटा का आमाप अलग होगा और उसमें जो भूसी होती है उसका अलग होता है, ठीक है। तो इसके लिए भी हम निष्पावन विधि का उपयोग कर सकते हैं। अब पकाने से पहले दालों के किसी नमूने से आप भूसे एवं धूल के कण कैसे पृथक करेंगे, है ना। जब हमें चावल या दाल को पकाना होता है तो हम उसे कैसे अलग करते हैं? हम हाथों से चुनकर इसे अलग कर सकते हैं, ठीक है। हाथों से चुनकर इसकी जो अशुद्धियाँ होती है उसे हम अलग कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो आमाप होता है वो एक होता है, है ना। और जो भूसा और धूल है ये क्या होती है, उसका ये इसे हम हाथों से अलग कर सकते हैं, या फिर हम क्या करते हैं और भी एक विधि का उपयोग करके इसे अलग कर सकते हैं। हम इसे कौन सी विधि द्वारा अलग करते हैं? जब हम दाल और चावल को पकाने से पहले हम इसे धोते हैं, है ना, तो उसके माध्यम से भी हम अलग कर सकते हैं, ठीक है। फिर क्या बोला है कि आप छालन से क्या अभिप्राय है। अब छालन कौन सी कौन सी प्रक्रिया है और यह कहाँ उपयोग में लाई जाती है। अब छालन मतलब चालना, तो आप जैसे आटा चालते हैं, है ना, तो आटा चालते हैं तो क्या किया जाता है कि आटा चालन के छिद्र में से नीचे आ जाता है पॉट में, और जो उसका जो भूसा रहता है वो अलग हो जाता है, है ना। तो जो अशुद्धता और अशुद्धता को अलग करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, है ना। अब देखिए जो आटे का माप है और जो भूसे का माप है वो अलग-अलग होता है, इसीलिए हम इसे छालन द्वारा अलग कर सकते हैं। अब देखिए ये कहाँ कहाँ उपयोग में आता है, आटा चालने के लिए, गेहूँ बना छानने के लिए, है ना। आटा छानने के टाइम जब हम छनाते हैं तो उस तब भी उपयोग किया जा सकता है। और जो और कहाँ कर सकते हैं, आपने देखा था कि जब भवन बन रहे थे तो भवन, एक एग्जाम्पल हमने पढ़ा था, है ना, क्रियाकलाप में, कि जब भवन बनाते हैं तो उसमें जो बारीक रेत होती है तो बारीक रेत और कंकड़ पत्थर को अलग करने के लिए भी हम छालन का उपयोग करते हैं। अब रेत और जल के मिश्रण से आप रेत तथा जल को कैसे पृथक करेंगे। अब रेत और जल का मिश्रण है तो हम इसे कैसे अलग करेंगे। देखिए रेत और जल के मिश्रण को निस्तारण विधि द्वारा अलग किया जा सकता है, ठीक है। कि, कि, कैसे कर सकते हैं, जैसे कि वह क्या होगा, रेत और जल को मिलाएँगे, कुछ देर के लिए उसे अलग छोड़ देंगे तो क्या होगा कि जो रेत है वो नीचे बैठ जाएगी और जल जल ऊपर हो जाएगा। तो ये कौन सी प्रक्रिया थी? अवसादन थी, ठीक है। अब यह प्रक्रिया अवसादन थी। फिर क्या करना है हमें कि इसे हमें थोड़ा तिरछा करना है और जो जल की मात्रा है उसे दूसरे पॉट में निकाल लेनी है है ना। तो ये कौन सी विधि है? निस्तारण विधि है, जिससे कि हम आसानी से रेत और जल को अलग कर सकते हैं, ठीक है। अब आटे और चीनी के मिश्रण से क्या चीनी को पृथक करना संभव है? अगर हाँ तो आप इसे कैसे करेंगे? हम आटे और चीनी का मिश्रण लेंगे तो हम इसे अलग कैसे कर सकते हैं? हम इसे छालन विधि द्वारा अलग कर सकते हैं। आटा को जब छनाएँगे तो क्या होगा? आटा नीचे चला जाएगा और जो चीनी है वो कैसी हो जाएगी? ऊपर आ जाएगी, है ना, क्योंकि इनके दोनों के आमा कैसे है? अलग अलग है, ठीक है। अब पंकित जल के नमूने के किसी नमूने से आप स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे? अब जो पंकित जल है, जो गंदा जल है, ठीक है, तो उसे आप स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे? हमने इससे पढ़ा था कि फिल्टर द्वारा हम इसे अलग कर सकते हैं, ठीक है। जो फिल्टर होता है उसे क्या करना है, हमें एक कीप में लगानी है और जो पंकित जल है उसे डालना है। तो क्या होगा कि जो फिल्टर में जो छिद्र होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं ना, बहुत ही बारीक बारीक होते हैं, तो जो भी अशुद्धियाँ हैं वो ऊपर रह जाएगी और शुद्ध जल जो है वो हमारा एक पात्र में जमा हो जाएगा। तो ऐसा करके हम स्वच्छ जल प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या दिए गए हैं, रिक्त स्थान दिए गए हैं। अब हम इसे देखते हैं कि रिक्त स्थान की पूर्ति कैसे करेंगे। देखिए फर्स्ट क्या बोला है, धान के दानों को डंडियों से पृथक करने की विधि को खालिस्तान कहते हैं। अब हम धान की धान की जो डंडियां होती है, है ना, उससे हम अनाज को या उसके दाने को कौन सी विधि द्वारा अलग किए थे? हमने किए थे थ्रेसिंग द्वारा किए थे, है ना। जो थ्रेसिंग थी हमने उससे अलग किया था। कौन सी विधि द्वारा अलग किया था? थ्रेसिंग विधि द्वारा, ठीक है। थ्रेसिंग मशीन की सहायता से अलग किया जाता है इसे, ठीक है। तो थ्रेसिंग का मतलब है कि एक तो उसे पीट कर अलग किया जा सकता है, दूसरा बैलगाड़ी की सहायता से अलग किया जा सकता है, या आजकल तो थ्रेसिंग मशीनों द्वारा ही अलग कर लिया जाता है, ठीक है। अब किसी एक कपड़े पर दूध को उड़ेलते हैं, ठीक है, तो मलाई उस पर रह जाती है। अब जब किसी दूध को क्या करते हैं हम एक कपड़े पर डालते हैं, है ना, तो उसमें मलाई मलाई रह जाती है। और तो इस पृथक्करण की विधि को क्या कहा जाता है? जैसे कि हम पनीर बनाते हैं तब क्या होता है कि हमें दो चीज़ें प्राप्त होती है। जैसे हम उसे छनाते हैं तो क्या होता है कि जो जो पनीर का जो ठोस रूप है वो हमें उस कपड़े पर मिल जाता है और जो द्रव्य वाला रहता है तो वो क्या होता है, नीचे चला जाता है, ठीक है। तो ये कौन सी प्रक्रिया थी? निस्यंदन की प्रक्रिया थी, ठीक है।
तो ये इस इस प्रक्रिया का नाम क्या था? निस्यंदन था, ठीक है। अब समुद्र के जल से नमक खालिस्तान प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करते। अब न, समुद्र से नमक कैसे प्राप्त किए थे हमने? ए, क्या करते हैं कि समुद्र का जो नमक होता है, जो पानी होता है, उसे हम उथले गड्ढों में भर देते हैं, ठीक है। अब सूर्य के प्रकाश से जल जो होता है वो वाष्प के रूप में बाहर निकल जाता है और नमक नमक बच जाता है ना। तो कौन सी विधि द्वारा प्राप्त करते हैं हम इसे? वाष्पन की विधि द्वारा, ठीक है। अब आगे देखिए, जब पंकित जल को पूरी रात एक बाल्टी में रखा जाता है तो अशुद्धियां तली में बैठ जाती है। तो क्या होता है? अशुद्धियां तली में बैठ जाती है। इसके पश्चात स्वच्छ जल को ऊपर से पृथक कर लेते हैं। इसके उपयोग होने वाली पृथक्करण की विधि को क्या कहते हैं? जैसे कि हम कौन सी इस इसमें पढ़ा था हमने, है ना, कि जो पंकित जल के नमूने से स्वच्छ जल कैसे प्राप्त करेंगे, तो कौन सी विधि द्वारा प्राप्त कर सकते हैं हम? निस्यंदन की, यानी मतलब उसे हम कैसे कर सकते हैं? फिल्टर द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए, सत्य और असत्य है। पहला बोला है कि दूध और जल के मिश्रण को निस्यंदन द्वारा पृथक कर सकते। क्या हम इसे छनाकर अलग कर सकते? दूध और जल के मिश्रण को नहीं कर सकते, तो ये कैसा हो गया? असत्य हो गया। फिर बोला है नमक तथा चीनी के मिश्रण को निष्पावन द्वारा पृथक कर सकते। निष्पावन मतलब क्या है कि इसे हम वायु के वेग द्वारा जो अन्नकण होते हैं या जो जिसकी जिसका जो वेट होता है वो कैसा होता है? भारी होता है, जिसका वेट हल्का होता है, तो ये भारी वेट वाला एक ढेर बनाकर रह जाता है, ठीक है, और जो हल्का वेट वाला है वो इधर बिखर जाते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हम नमक और चीनी को यदि हम निष्पावन विधि का विधि द्वारा अलग करेंगे तो क्या होगा? नमक और जो चीनी है ये दोनों कैसे हो जाएंगे? एक ढेर बना लेंगे और एक में ही हो जाएंगे। तो ये भी कैसा है? रॉन्ग है। अब चाय की पत्तियों को चाय से पृथक्करण निस्यंदन द्वारा किया जा सकता है। जो चाय की चाय निस्यंदन विधि, सबसे पहले हमको देखना है कि निस्यंदन क्या होता है। निस्यंदन क्या होता है कि निस्यंदन होता है कि छाना छनाकर हम जो अशुद्धियों को अलग करते हैं ना। जब भी हम चाय बनाते हैं तो एक चालनी लेते हैं, उससे हम छनाते हैं, और ये प्रक्रिया कौन सी कहलाती है? निस्यंदन कहलाती है। तो ये कैसा हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अब बोला है दूसरा, अनाज और भूसे का पृथक्करण निस्तारण प्रक्रम द्वारा किया जाता है। जो अनाज और भूसे का जो पृथक्करण है वो निस्यंदन के द्वारा किया जाता है, जैसे कि हम उसे धोते हैं, है ना, तो इससे क्या हो जाता है? वह अलग हो जाता है। तो ये प्रक्रम, तो ये क्या है? सही है, ठीक है। अब नीचे क्या बोला है कि जल में चीनी तथा नींबू का रस मिलाइए और उससे क्या बनाना है हमें? शिकंजी बनाना है, एक रसना तैयार करना है, ठीक है। अब आप बर्फ डालकर इसे ठंडा करना चाहते हो, आप क्या करना चाहते हैं? उसे बर्फ डालकर ठंडा करना चाहते हैं, तो इसके लिए शिकंजी में बर्फ चीनी घोलने से पहले डालेंगे या बाद में, ठीक है।
तो क्या बोला है कि इसे में आप बर्फ़ चीनी घोलने से पहले डालेंगे या बाद में डालेंगे, किस प्रकरण में अधिक चीनी घोलना संभव होगा? अब बताइए, यदि हम क्या होता है चीनी घोलने से पहले ही डाल देंगे, है ना, तो हम क्या करेंगे कि चीनी घोलने से पहले यदि हम बर्फ़ को डाल देंगे तो जो पानी की क्वांटिटी है, है ना, जो क्योंकि बर्फ़ क्या होगा, लिक्विड बन जाएगा, तो उसकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो उसमें हम सिर्फ सीमित ही चीनी घोल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि चीनी घोलने से घोलने के बाद में ही इसे बर्फ़ को डालेंगे, ठीक है। यदि चीनी जितनी घोलनी है उतनी घोल दिए और बर्फ़ डालेंगे तो फिर से हमको एक एक्स्ट्रा लिक्विड मिल जाएगा जिसमें कि हम और भी अधिक चीनी घोल सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी सारे question answer समझ आए होंगे, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।